हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सभी बढ़िया होंगे। आप सभी का स्वागत है फिर से एक नई वीडियो में। आज हमारे पास है मैथ का वर्कशीट और जो थीम है हमारी वैल्यूज सेल्फ डिसिप्लिन। ठीक है, वैल्यूज़ यानी सेल्फ डिसिप्लिन। देख लेते हैं किस तरीके के क्वेश्चन रहने वाले हैं और किस तरीके से हमें इसमें सीखने को मिलेगा। हमेशा की तरह तरह चित्र पहेली आपको यहाँ पे दी हुई है, बहुत आसानी से समझेंगे और आपको बहुत मज़ा आने वाला है। चलिए वीडियो पूरा जरूर देखना। दिए गए चित्रों को एक जैसा बनाने की कोशिश की गई थी, परंतु बनाते समय चित्र दो में कुछ गलतियां हो गई। आप किन्हीं चार गलतियों को ढूंढकर अपने अध्यापक अध्यापिका के साथ साझा कीजिए। मैंने आपके लिए काम बहुत आसान कर दिया है भाई। ये देखिए, ये जो पत्ता है इसका मुंह ऊपर की तरफ है, जबकि इस वाले में देखेंगे तो ये नीचे की तरफ है। दिखा कि नहीं दिखा भाई? दिख गया होगा। I hope आप लोगों को दिख गया होगा कि इसका मुंह नीचे की साइड है। केतली के देखेंगे तो इसमें एक ही लाइन है, जबकि इधर की साइड दो लाइन है। यहाँ पे इसकी केतली वाला का जो ढक्कन है उसमें आपको दिख रही है। ये पत्ती का मुंह ऊपर की साइड है, जबकि इसमें इस पत्ती का मुंह नीचे की साइड है। दिखा कि नहीं दिखा भाई? ऊपर की तरफ है ना, लुक, ये ऊपर की साइड है, जबकि ये नीचे की तरफ है पत्ती। दिखा कि नहीं दिखा भाई? दिख गया ना। और जो ये पेंसिल है, ये पेंसिल है, इधर फर्स्ट पिक्चर में देखेंगे इसकी नोक निकली हुई है, जबकि इसमें इसका पीछे का भाग इधर दी, दिया हुआ है। चार गलती बहुत ही आसानी से हमने निकाल ली, जबकि और एक देखेंगे तो सूरज को देखेंगे तो वो इस साइड है, जबकि इसमें इस साइड है। तो इस तरीके की और कोई गलती आपको मिले तो कमेंट ज़रूर करना भाई कि हाँ सर ये एक आपने छोड़ दिया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इस तरीके से अगला क्वेश्चन देखेंगे। और अच्छा लग रहा हो रहा तो लाइक का बटन ज़रूर से ज़रूर दबा के जाना। ठीक है भाई, लाइक का बटन है जो दबाना बिल्कुल ना भूलना, और एक प्यारा सा कमेंट भी ज़रूर कर देना। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। रश्मि की दिनचर्या, यहाँ पे रश्मि नाम की बच्ची है, उसकी दिनचर्या दे रखी है, यानी कि डेली का रूटीन दे रखा है। देखते हैं रश्मि किस तरीके से काम करती है और क्या आगे बढ़ता है। रश्मि पाँचवीं कक्षा में पढ़ती है, जैसा कि आप सभी भी पाँचवीं कक्षा में पढ़ते हैं। अब उसने फिर से विद्यालय जाना शुरू किया है। आप भी अभी फिर से विद्यालय आने लग गए हैं ना भाई। रश्मि की अध्यापिका ने सभी बच्चों से अपनी दिनचर्या साझा करने के लिए कहा, ताकि वह देख सके कि बच्चों ने अपना अधिकतम समय किन-किन कार्यों में व्यतीत किया है, यानी कि कौन-कौन से कार्य दिनचर्या बनाने के लिए टाइम टेबल बनाओ भाई, और बताओ कि कौन से का टाइम आपने कौन सा काम किया। रश्मि भी अपनी दिनचर्या लिखने लगी। आप भी उसकी दिनचर्या की तालिका को पूरा करने में मदद कीजिए। अब देखिए रश्मि की दिनचर्या है ना, पढ़ने का समय है भाई, एक दिन 24 घंटे होते हैं, एक आठवां हिस्सा है, ठीक है, तो यानी कि एक बटे आठवां हिस्सा वह पढ़ने में खर्च करती है। 24 का एक बटे आठ हिस्सा होगा, आठ यहाँ पे दे रखा है, तो 24 के कितने घंटे होते हैं, आठ आठ आठ। हमसे पूछा है कौन सा घंटा पूछा है, वन बटे एट घंटा पूछा है। तो अगर इसको करेंगे तो तीन गुना आठ कर देंगे तो इस तरीके से आपका चौबीस निकल के आ जाएगा भाई। और उस तरीके से भी आप चाहें तो एक बटे आठ अगर को मानेंगे चौबीस का तो वो तीन घंटे यहाँ पे आपका समय हो जाएगा। अब देखेंगे खेलने का समय एक बटे छः दे रखा है, छठा हिस्सा है, छः को चार बार गुना करते हैं तो यहाँ आपका चौबीस हो जाता है, तो वो घंटे कितने होंगे, चार। एक बटे तीन दे रखा है तो वहीं अगर आठ को आठ और आठ है ना, इस तरीके से आप करते हैं, आठ प्लस आठ प्लस आठ जोड़ते हैं तो भी आपको चौबीस आंसर आपको मिलने वाला है। ठीक है, एक बटे तीन वा हिस्सा कौन सा हो जाएगा, यानी कि आठ प्लस आठ प्लस आठ, अगर इस तरीके से जोड़े तो चौबीस होता है, तो एक बटे तीन हिस्सा हो जाएगा आपका आठ घंटे। सोने का टाइम कितना निकल के आया उसका, आठ घंटे निकल के आया ना भाई। अगर इसी तरीके से छः को एक बटा छः पूछा है तो छः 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 करेंगे तो छः चौको चौबीस होता है, तो यहाँ चार घंटे, यहाँ पे कितना आएगा आठ घंटे। एक बट एक यानी एक घंटे, एक दिन यानी चौबीस घंटे का एक बटे आठवां हिस्सा, वही ऊपर जैसा क्वेश्चन तीन घंटे, एक दिन चौबीस घंटे का एक बटे आठ हिस्सा यानी कि तीन घंटे फिर से। इसको यहाँ पे टोटल कर लेंगे सबको, देख लेते हैं कितना टोटल होता है। तीन चार आठ तीन तीन, तीन और तीन छः, छः और आठ चौदह होते हैं, चौदह और चार अठारह होते हैं, अठारह और तीन इक्कीस घंटे टोटल यहाँ आज रश्मि का जो समय है वो इन सब चीज़ों में बीतता है। रश्मि, अब तो यहाँ पे ना तालिका को पूरा करने के बाद आपने देखा होगा कि दिनचर्या का कुछ समय बच गया है, वह जो अतिरिक्त कार्यों में भी लगाती है, जैसे भोजन करना, नहाना, दादा दादी के साथ बातचीत करना आदि। क्या आप बता सकते हैं कि रश्मि चौबीस घंटे में कितने घंटे इन अतिरिक्त कार्यों में लगाती है? ठीक है, तो आप बता देंगे भाई इक्कीस तो यहाँ पे दे रखा है। घर के कार्यों को करने में कितना है, यहाँ पे रश्मि पढ़ने में, पढ़ने का समय कितना है भाई, तीन, तीन घंटा। टीवी देखने, टीवी देखती है भाई तीन घंटा, तथा घर के कार्यों में फिर है तीन घंटा। ठीक है, तो कितने घंटे हो गए टोटल, नौ घंटे वो है इन सब कामों में व्यतीत करती है। आ गया ना भाई समझ में। देखो रश्मि टीवी देखने, टीवी का यहाँ पे दिया गया है ये वाला, और घर के कार्यों में घर का कार्य का ये रहा, ठीक है, और पढ़ने पढ़ने वाला ऊपर रहा, तो तीन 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 जोड़ देंगे तो नौ घंटे हमारा आंसर आ जाएगा। बहुत ही आसान था ना। रश्मि खेलने में कितना समय लगाती है, तो खेलने का समय है रश्मि का यहाँ पे दे रखा है एक बटे छः हिस्सा चौबीस घंटे का, एक बटे छः आपसे पूछा है तो छः चौको चौबीस हो जाएगा, तो यहाँ पे चार घंटे उसका आंसर आपको आ जाएगा। ठीक है, इस तरीके से आप भी अपनी दिनचर्या की एक तालिका बनाइए और पता लगाइए कि आप 24 घंटे में कितना समय किस काम में व्यतीत करते हैं। एक छोटी सी तालिका मैंने आपके लिए बना रखी है। पढ़ने का समय है भाई चार घंटे, खेलने का समय है, ठीक है, खेलने का समय भी आपका चार घंटे, सोने का समय है आपका दस घंटे। इस तरीके से आप अपने जो दिनचर्या है उसको कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।